भाइयों और बहनों, मेरे सभी मित्रों, आज मैं एक विशेष जानकारी देने के लिए जंगल में आया हूँ। ये देख लें, ये है बबूल का पेड़, जिसको राजस्थान, हरियाणा में कीकर बोलते हैं। इस समय इस पर खूब फूल आ रहे हैं और फल भी लगने लगे हैं। तो मैं एक जानकारी दे दूं मित्रों कि बबूल अथवा कीकर के पेड़ को कभी भी घर के आंगन में या घर के दरवाजे पर नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि इसके लगाने से घर में मनमुटाव, आपस में परिवार के सदस्यों में लड़ाई झगड़े होने लगते हैं। और दूसरा नुकसान यह है कि मानसिक तनाव में रहते हैं उस घर के निवासी। मैंने कई घरों में देखा है कि जिनके घरों में बबूल का पेड़ है, आंगन में है या दरवाजे पे है, उस परिवार में मानसिक रोग से भी परेशान लोगों को मैंने देखा है। और मैं अधिकतर बोलता हूँ मित्रों कि बबूल या कीकर के पेड़ को, दोनों का नाम एक ही है, ये वही पेड़ है जिसकी दातुन हम लोग करते हैं। इस पर पीले फूल आते हैं और बाद में लंबी लंबी फलियां आती हैं। ये आयुर्वेद की दवाओं में इसकी डंठल से दातुन होती है, फलियों से बहुत सारी दवाएं बनती हैं और इसकी छाल से भी बहुत सारे कलर बनते हैं और इसकी लकड़ी अधिकतर जलाने के काम में आती है। तो मित्रों, ये मैंने जानकारी दे दी, एक बार फिर बता देता हूँ, बबूल के पेड़ को घर के आंगन में या घर के दरवाजे पर कभी ना लगाएं, वरना मानसिक तनाव रहेगा, परिवार के सदस्यों में मानसिक रोग भी हो सकता है और आपस में मनमुटाव रहेगा। मित्रों, ये चैनल मेरा आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें, क्योंकि उनको भी इसकी जानकारी हो जाए। इसी के साथ नमस्कार, नेत्रपाल दुर्गादास KUSHWAHA कल्याण।